हेलो एवरीवन, तो आज का टॉपिक है India Russia Eastern Maritime Corridor, जो इंडिया के चेन्नई इस पोर्ट को कनेक्ट करेगा रशिया के व्लादिवोस्टॉक पोर्ट के साथ, जो एक हमारा अल्टरनेटिव सी ट्रेडिंग रूट रहेगा। तो आज के टॉपिक में हम जानेंगे ईस्टर्न मैरीटाइम कॉरिडोर के इंडिया और रशिया को क्या बेनिफिट हो सकते हैं और उसी के साथ व्लादिवोस्टॉक पोर्ट का जियो इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस। तो स्टार्ट करते हैं। तो Chennai Vladivostok Eastern Maritime Corridor ये हमारा अल्टरनेटिव ट्रेडिंग रूट होगा, लेकिन इसे जानने के लिए हमें सबसे पहले समझना होगा एग्जिस्टिंग सी ट्रेडिंग रूट के बारे में जो इंडिया और रशिया को कनेक्ट कर रहा है। तो हमारा जो एग्जिस्टिंग सी ट्रेडिंग रूट है ये इंडिया के मुंबई और रशिया के सेंट पीटर्सबर्ग को कनेक्ट करता है। ये अरेबियन सी से स्टार्ट होगा, मुंबई से स्टार्ट होगा, अरेबियन सी को क्रॉस करेगा और रेड सी से होते हुए इजिप्ट के पास सुएज कैनल से ये मेडिटेरियन सी को कनेक्ट करेगा। लेकिन आपको पता है कि सुएज कैनल ये most important sea trading route है। यहाँ पे कंजेशन के चांसेस ज़्यादा होते हैं और अगर कंजेशन हो रहा है तो ग्लोबल जो ट्रेड है प्लस इंडिया रशिया का जो ट्रेड है वो अफेक्ट हो सकता है। इसलिए हमें अल्टरनेटिव सी ट्रेडिंग रूट की ज़रूरत है जो Chennai Vladivostok Eastern Maritime Corridor provide कर रहा है। सुएज कैनल के बाद ये मेडिटेरियन सी को क्रॉस करते हुए नॉर्दर्न सी और उसके बाद बाल्टिक सी से सेंट पीटर्सबर्ग को कनेक्ट होता है और इस तरीके से मुंबई सेंट पीटर्सबर्ग कनेक्ट हो रहा है। और इस रूट का जो डिस्टेंस है वो 8675 nautical mile, that is 16,000 kilometre. तो इस 16,000 किलोमीटर डिस्टेंस कवर करने के लिए अराउंड 35 टू 40 डेज लगते हैं। मीन्स डिस्टेंस भी ज़्यादा है, ड्यूरेशन भी ज़्यादा लग रहा है। और इसी के साथ यहाँ पे सुएज कैनल में कंजेशन के चांसेस है, इसलिए हमें एक अल्टरनेटिव ट्रेडिंग रूट की ज़रूरत है जो Chennai Vladivostok Eastern Maritime Corridor provide कर रहा है। तो ईस्टर्न मैरीटाइम कॉरिडोर ये चेन्नई से स्टार्ट होगा, इंडियन ओशन से पास होते हुए ये Strait of Malacca, South China Sea, Japanese Sea से होते हुए ये व्लादिवोस्टॉक तक कनेक्ट होगा और इस तरीके से ये हमारा अल्टरनेटिव सी ट्रेडिंग रूट बन सकता है। इसका टोटल डिस्टेंस है 5600 नॉटिकल माइल। और अगर एक लार्ज कंटेनर शिप एक पर्टिकुलर स्पीड फॉलो कर रहा है that is 20 to 25 knots, that is 37 to 46 kilometre per hour, will be able to cover this distance in approximately 10 to 12 days. तो अगर आप कंपेयर कर रहे हो एग्जिस्टिंग ट्रेडिंग रूट को न्यू ट्रेडिंग रूट के साथ, तो एग्जिस्टिंग ट्रेडिंग रूट का डिस्टेंस था 16,000 किलोमीटर, नए ट्रेडिंग रूट का डिस्टेंस रहेगा सिर्फ 10,000 किलोमीटर। और पहला जो ट्रेडिंग रूट था हमारा वो 35 टू 40 डेज ले रहा था, ये 10 टू 12 डेज तक अपना जर्नी कंप्लीट कर सकता है। तो ये बेनिफिट होगा नए ट्रेडिंग रूट का। तो इस तरीके से हमारा नया ट्रेडिंग रूट रहेगा। अब इसके बाद हम जानते हैं व्लादिवोस्टॉक के जियो इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस के बारे में।
तो यहाँ पे सबसे पहले आपको देखना है व्लादिवोस्टॉक का लोकेशन। तो जापानीज सी में नॉर्थ कोरिया के ऊपर ये आपको व्लादिवोस्टॉक दिख रहा है। चाइना से इसका डिस्टेंस सिर्फ चाइनीज बॉर्डर से डिस्टेंस 50 किलोमीटर के डिस्टेंस पे है। In Russian language Vladivostok meaning ruler of the east, क्योंकि ईस्टर्न रीजन का ये इंपॉर्टेंट एक पोर्ट है। Located on the Golden Horn Bay, जिस बे पे है उसे गोल्डन हॉर्न बे कहा जाता है, to the north of North Korea और short distance from the Russian border with China. तो चाइनीज बॉर्डर से सिर्फ 50 किलोमीटर के डिस्टेंस पे व्लादिवोस्टॉक है। It is largest port on Russian Pacific coast and home to Pacific fleet of Russian navy. तो जियो स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस भी है इस पोर्ट का, ये आपको ध्यान में रखना है। Geo economic and geo strategic, लेकिन हमारे लिए जियो इकोनॉमिक इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम ट्रेडिंग रूट देख रहे हैं। अगर ये जो है व्लादिवोस्टॉक, यहाँ पे आप कनेक्ट हो रहे हो तो यहाँ से आप मॉस्को को भी कनेक्ट कर सकते हो। व्लादिवोस्टॉक ये ट्रांस साइबेरियन जो रेलवे नेटवर्क है उसका इंपॉर्टेंट पार्ट है ईस्टर्न रीजन में, और इस तरीके से आप मॉस्को को कनेक्ट कर सकते हो। व्लादिवोस्टॉक और मॉस्को का डिस्टेंस अराउंड 9000 किलोमीटर है, जो 6 डेज में कंप्लीट हो सकता है। तो इस तरीके से आप पहले चेन्नई, चेन्नई से व्लादिवोस्टॉक और इस तरीके से आप रशिया को भी कनेक्ट कर सकते हो ईस्ट टू वेस्ट, और, और यहाँ से कनेक्ट होके आप मंगोलिया को भी कनेक्ट कर सकते हो। तो इस तरीके से ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटीज बढ़ जाती है, कनेक्टिविटी बढ़ जाती है। तो ये इसका एक इंपॉर्टेंस है इंडिया के लिए। पर्टिकुलरली ईस्टर्न रेल रोड जो है, legendary Trans Siberian railway, which connect far east of Russia to the capital Moscow and further west to the countries of Europe. तो ये इस तरीके से कनेक्टिविटी बढ़ाएगा। Vladivostok is important in the eastern hub of Trans Siberian railway, meaning container can be loaded into rail and transported throughout the Russia. Means आप कनेक्ट हो रहे हो व्लादिवोस्टॉक से शिप से, बट बाद में आप ट्रांस साइबेरियन रेलवे रूट से आप पूरे रशिया में कनेक्ट हो सकते हो। मंगोलिया को भी कनेक्ट किया जा सकता है, इंडिया मंगोलिया को भी कनेक्ट करेगा यहाँ से। Okay, it takes 6 days to travel the nine to eight nine kilometre to the Moscow. तो 6 डेज में आप मॉस्को को भी कनेक्ट करोगे, जो इससे पहले अराउंड 40 डेज था। व्लादिवोस्टॉक जो है एक मैसिव पोर्ट है, शिपिंग है एरिया और एक कमर्शियल फिशिंग के लिए इंपॉर्टेंट है, तो कमर्शियल एक्टिविटीज के लिए काफी इंपॉर्टेंट है ये। ऑटोमोबाइल ट्रेड यहाँ से होता है। Automobile are the major item of import at the port from where they are transported further inland. Means यहाँ पे ऑटोमोबाइल्स आएँगे, रिसीव किए जाएँगे और बाद में रशिया में ये एक्चुअली ट्रांसफर किए जाएँगे। तो इस तरीके से यहाँ पे ट्रेड हो रहा है। अब ये जो व्लादिवोस्टॉक का जो डिस्ट्रिक्ट है that is far eastern federal district है, यहाँ पे पर्टिकुलरली व्लादिवोस्टॉक लोकेटेड है।
Far eastern federal district जो है इसका साइज अगर आप देखोगे तो twice the size of India है, लेकिन पॉपुलेशन काफ़ी कम है, दैट इज 63 लाख 6.3 मिलियन। तो पॉपुलेशन बहुत कम है और एरिया बहुत बड़ा है और बाद में अपॉर्चुनिटीज भी बहुत ज़्यादा है। India was the first country to establish a resident consulate on Vladivostok in 1992, means Russia USSR के डिसोल्यूशन के बाद जो रशिया है वहाँ पे पहली बार यहाँ पे कॉन्सुलेट जो है इंडिया ने एस्टेब्लिश किया था। तो इंडिया के कनेक्शन यहाँ पे पहले से ही है। इसके बाद अगर आप देखोगे तो रशियन फार ईस्ट रीजन जो है यहाँ पे नेचुरल रिसोर्सेस है। कौन कौन से सर? लैंड है, टिम्बर है, मिनरल है, other sources such as tin, gold, diamond, oil and natural gas जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। रशियन गवर्नमेंट ने यहाँ पे बहुत ज़्यादा इनिशिएटिव लिया है to attract the investor including India और चाइना। तो यहाँ पे एग्रीकल्चर स्पेशल इकोनॉमिक जोन है, व्लादिवोस्टोक एक फ्री पोर्ट प्रोजेक्ट है। Also invite participation in the timber industry, mining of the mineral resources such as coal, diamond, precious metal deposit such as gold, platinum, tin and tungsten. Opportunities for collaboration for Indian companies include such sectors such as agriculture, mining, port development में भी, infrastructure, diamond processing and agro processing. तो इंडिया को इस रीजन में कनेक्टिविटी के बाद ट्रेडिंग के और इन्वेस्टमेंट के भी अपॉर्चुनिटीज बहुत ज़्यादा है, इसलिए ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। करंटली इंगेजमेंट क्या है इंडिया का? इंडिया का प्रेजेंस है लेकिन काफ़ी कम है। कैसे? तो वहाँ पे जो सैखलिन वन प्रोजेक्ट है ऑयल एंड नेचुरल गैस से रिलेटेड, वहाँ पे ओएनजीसी विदेश लिमिटेड का इन्वेस्टमेंट है सिक्स बिलियन डॉलर का, यूएस डॉलर का, तो वहाँ पे प्रेजेंस है। और व्लादिवोस्टोक क्या है? फ्री ट्रेड जोन है यहाँ पे, इसलिए टैरिफ जो है लोअर है और कॉस्ट ऑफ शिपिंग लेस हो जाएगा। तो कनेक्टिविटी बढ़ रहा है, ट्रेड भी है, और ट्रेड और कनेक्ट शिपिंग का जो कॉस्ट है वो कम रहेगा। तो ओवरऑल आप अगर बेनिफिट देख रहे हो तो faster and cheaper trade route है। तो इससे पहले जो एग्जिस्टिंग सी रूट था हमारा, that is Mumbai to Saint Petersburg, वो अराउंड 35 टू 40 डेज में था और 16,000 किलोमीटर था। लेकिन ये जो हमारा रेट रूट रहेगा ये 10,000 किलोमीटर रहेगा और 10 टू 12 डेज में हम कनेक्ट हो सकते हैं, इसलिए फास्टर और चीपर रहेगा। उसी के साथ कॉस्ट ऑफ शिपिंग लेस है क्योंकि ये फ्री पोर्ट है, तो इसलिए यहाँ पे टैरिफ कम होंगे तो कॉस्ट ऑफ शिपिंग भी कम होगा। इसी के साथ अपॉर्चुनिटीज होंगी रशिया के फार ईस्ट डिस्ट्रिक्ट में, यहाँ पे मिनरल रिसोर्सेज जो है ऑयल एंड नेचुरल गैस है, उसके एक्सप्लोरेशन में इंडिया को चांसेस हो सकते हैं, इन्वेस्टमेंट हमारा बढ़ सकता है। उसके साथ इसी ओवरऑल चीज़ों की वजह से ट्रेड भी बूस्ट होगा। सिर्फ रशिया को आप कनेक्ट नहीं कर रहे हो, आप मंगोलिया को भी कनेक्ट कर रहे हो और ओवरऑल रशिया को आप कवर कर सकते हो। तो इस तरीके से अपॉर्चुनिटीज इंडिया के लिए बहुत ज़्यादा है, ट्रेड दोनों इंडिया रशिया का बढ़ेगा, इससे वॉल्यूम बढ़ेगा। लेकिन यहाँ पे एक चैलेंज है और मोस्टली इंडिया को जो चैलेंज होता है दैट इज चाइना का प्रेजेंस यहाँ पे पहले ही है, क्योंकि यहाँ पे जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन है या फ्री पोर्ट है तो रशिया ने सभी को इन्वाइट किया है, तो चाइना पहले से ही वहाँ पे प्रेजेंस है और।
तो मॉस्को का कंसर्न क्या है कि यहाँ पे अगर चाइनीज सेटलर्स रहे, उन्होंने एरिया टेरिटरी ऑक्यूपाई कर लिया तो फिर से उनसे लेना काफ़ी मुश्किल हो सकता है, इसलिए उसे वो काउंटर बैलेंस करना चाहते हैं, इसलिए इंडियन नेशनल्स को भी यहाँ पे वो इन्वाइट कर रहे हैं। Future development pattern could change the demographic of the Far East Russia, mean ज़्यादा चाइनीज होंगे तो डिफिकल्टी होंगी। Growing presence of other countries including Indians will help the bring balance in this case. तो रशिया अपने एरिया को सेव करना चाहता है चाइनीज से, तो इंडिया एक काउंटर बैलेंस के लिए अच्छा अपॉर्चुनिटी हो सकता है, ऐसा रशिया को लगता है। तो ये भी एक चीज़ है, चाइनीज चैलेंज हमेशा रहेगा। Russia is keen to develop ties with India, it offers huge consumer market for Russian good. तो रशियन गुड्स जो है वो भी है, और रशिया को क्या चाहिए, तो इंडियन टी, स्पाइसेस और fabric. This move to open up alternative sea route makes economic and strategic sense for both. तो इंडिया और रशिया दोनों को बेनिफिट होगा। तो इस तरीके से ये नया जो रूट है ये बेनिफिशियल होगा इंडिया के लिए ज़्यादा और रशिया के लिए भी। हम ज़्यादा कनेक्टिविटी और ज़्यादा ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट के लिए हमें हेल्पफुल रहेगा। Thanks for watching UPSC brainstorming. Also subscribe the channel.